Hello children, today we will complete our chapter 1 the best Christmas present in the world. पहले हम इसका पार्ट वन और पार्ट टू कंप्लीट कर चुके हैं। पार्ट वन में हमने समझा था कि किस तरीके से जो राइटर है उनको वो लेटर मिला रोल टॉप डेस्क में, और सेकंड पार्ट में हमने समझा था कि लेटर में जो मिस्टर जिम मैकपर्सन थे उन्होंने युद्ध के टाइम पर अपनी वाइफ मिसेस कोनी मैकपर्सन को ये लेटर लिखा था, ये बताने के लिए कि वॉर के टाइम पर भी दोनों आर्मीज़ ने, जर्मन और ब्रिटिश आर्मी ने किस तरीके से क्रिसमस सेलिब्रेट किया। और इसी आशा के साथ वो इस लेटर को ख़त्म कर देते हैं कि ये जो वॉर है वो जल्दी ही ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि दोनों ही आर्मी नहीं चाहती थी कि वॉर आगे बढ़े। अब लेटर कंप्लीट हो चुका है और हम आज इसका थर्ड पार्ट स्टार्ट करते हैं। लेटर जो राइटर है वो लेटर पूरा पढ़ने के बाद कहता है कि मैं अब लेटर को पूरा पढ़ चुका था और मैंने इसको वापस से फोल्ड कर दिया, वापस से तय कर कर इसको केयरफुली, मतलब बहुत ही सावधानी के साथ उसके एनवेलप में वापस डाल दिया और इसको मैंने रख लिया। और सारी रात मैं जाग जागता रहा, उस रात में सो नहीं पाया क्योंकि मैं ये जानता था कि जैसे ही सुबह होगी मुझे क्या करना है। अब सुबह हुई तो राइटर ने क्या करा, वो ड्राइव करके ब्रिजपोर्ट गया जो कि उसके घर से कुछ ही माइल की दूरी पर था, और उस उनके घर पर पहुंचकर, मिसेस मैकपर्सन के घर पर पहुंचकर उसने वहां पर एक बॉय से पूछा जो कि अपने डॉग को वॉक करा रहा था, कॉपर बिचेस कहाँ है। तो डॉग उसके बॉय ने बताया कि हाउस नंबर ट्वेल्व जो है अब वो हाउस नहीं रह गया है, बल्कि वो पूरा का पूरा एक जला हुआ घर रह गया है। उसके जो रूफ है वो ख़राब हो चुकी हैं, विंडो बिल्कुल टूट चुकी हैं। जब राइटर वहाँ पहुँचता है तो वो उसकी हालत देखता है कि कैसे पूरा घर जला हुआ है। अब राइटर कहता है कि वहाँ मैंने उसके साथ वाले घर पर नॉक किया और वहाँ पूछा कि क्या कोई मिसेस मैकपर्सन को जानता है। तो उस घर में से एक ओल्ड मैन निकले, एक बूढ़ा आदमी निकला और उन्होंने बताया कि हाँ, ओल्ड मिसेस मैकपर्सन, मैं उन्हें जानता हूँ, वो एक बहुत ही अच्छी लेडी हैं, लेकिन क्या है कि आजकल वो कुछ भी अच्छे से याद नहीं रख पाती हैं, मडल हेडेड हो चुकी हैं, मतलब वो धीरे धीरे कुछ कुछ भूलने लग गई हैं, उन्हें सब कुछ याद नहीं रहता। और इस एज में अक्सर लोग ऐसा ही करते हैं, मतलब कि जो मिसेस मैकपर्सन है और अब वो सौ से भी ज़्यादा उम्र की हो चुकी हैं। उस ओल्ड मैन ने बताया कि किस तरीके से उनके घर में आग लग गई थी कुछ टाइम पहले और आग लगने का क्या रीज़न था वो नहीं कोई भी जानता, लेकिन ऐसा माना जाता है कि शायद जो आग है उनके घर में वो कैंडल्स की वजह से लगी थी, क्योंकि जो मिसेस मैकपर्सन थी वो इलेक्ट्रिसिटी मतलब बिजली का कम यूज़ करती थी और उसकी जगह पर वो कैंडल्स ज़्यादा यूज़ करती थी, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता था कि जो इलेक्ट्रिसिटी है वो बहुत ही ज़्यादा महँगी है। जब उनके घर में आग लगी तो जो फायरमैन थे वो एकदम लास्ट मोमेंट पर आकर उन्होंने मिसेस मैकपर्सन को बचा लिया और आग इतनी तेज़ थी कि उनको बचाना बहुत ही मुश्किल था और उनका घर पूरी तरीके से जल चुका था, इसीलिए उनको जो है अब डोरचेस्टर में बर्लिंगटन हाउस में उनको एक नर्सिंग होम में शिफ्ट कर दिया गया है, जो कि कहाँ है, डोरचेस्टर रोड पर है और जो कि इस जगह से दूसरी तरफ वाली साइड पर है। राइटर कहता है कि मैंने बर्लिंगटन हाउस नर्सिंग होम जो था डोरचेस्टर में वो आसानी से ढूंढ लिया क्योंकि ये इतना मुश्किल नहीं था। और जब मैं उस नर्सिंग होम में पहुँचा तो मैंने वहाँ देखा कि उस नर्सिंग होम का जो हॉलवे था, मतलब जो हॉल में जाने का रास्ता था, वो पूरी तरीक़ा से बहुत सुंदर सुंदर पेपर चेन से डेकोरेटेड था। और जो क्रिसमस था वहाँ पर एक कोने में क्रिसमस ट्री लगाया गया था। उस क्रिसमस ट्री के बिल्कुल टॉप पर एक सुंदर सा एंजल भी रखा गया था। अब उन्होंने उसकी मेट्रन से कहा, जब वो नर्सिंग होम में पहुँचता है राइटर, तो वहाँ पर एक मेट्रन है जो वहाँ की इंचार्ज है। उन्होंने उनसे कहा कि मैं मिसेस मैकपर्सन का फ्रेंड हूँ और मैं उनसे मिलने आया हूँ और उनके लिए एक अच्छा क्रिसमस प्रेजेंट लेकर आया हूँ। और राइटर कहता है कि मैं वहाँ ये देख सकता था, जहाँ पर मैं खड़ा था वहाँ से मैं ये देख सकता था कि वो जो उनका डाइनिंग रूम था, बर्लिंगटन नर्सिंग होम का जो डाइनिंग रूम था, वहाँ पर काफ़ी सारे लोग डिनर के लिए, क्रिसमस डिनर के लिए बैठे हुए थे। उन सभी ने पेपर से बनी हुई सुंदर क्रिसमस कैप पहन रखी थी और जो मेट्रन थी उन्होंने भी ऐसी ही एक पेपर की हैट पहन रखी थी। वहाँ पर वो लोग बैठकर गाने गा रहे थे, क्रिसमस के गाने गा रहे थे, मतलब क्रिसमस सेलिब्रेट कर रहे थे। अब मेट्रन जो है वो बहुत खुश होती है उस राइटर को देख के कि अच्छा आप मिसेस मैकपर्सन से मिलने आए हैं, उनसे यहाँ पर कोई भी मिलने नहीं आता, आप वो आपको देखेंगी तो बहुत ही खुश होंगी। और साथ ही मिसेस जो वहाँ की जो मेट्रन थी उन्होंने राइटर को एक मिन्स पाई, मतलब एक खाने की चीज़ भी ऑफर की और वो उनको वहाँ पर कॉरिडोर कॉरिडोर तक ले गई। और मिसेस मैकपर्सन जो है वो बताती हैं मेट्रन की जो मिसेस मैकपर्सन है वो आजकल कुछ ठीक महसूस नहीं कर रही हैं, वो थोड़ा कंफ्यूज रहती हैं, तो इसीलिए हमने सोचा कि आज के डिनर की बजाय उन्हें अपने ही रूम में वहाँ पर रेस्ट करना चाहिए।
जो राइटर है वो कंजर्वेटरी तक पहुँच जाता है, जो कि चारों तरफ से सुंदर सुंदर प्लांट से, प्लांट से डेकोरेटेड है। राइटर मिसेस मैकपर्सन के पास पहुँच गया। वो देखता है कि जो मिसेस मैकपर्सन है बहुत ही बूढ़ी हैं, ओल्ड हैं और वो अपनी व्हील चेयर पर वहाँ पर बैठे हुए हैं और वो बाहर गार्डन की तरफ देख रही हैं। राइटर उनके पास पहुँचता है और उनसे कहता है हेलो, और वो मुड़कर उसकी तरफ देखने लग जाते हैं और राइटर उनको हैप्पी क्रिसमस बोलता है। अब जो मिसेस मैकपर्सन है बहुत ही वैकेंटली देखती है। वैकेंटली का मतलब है कि उनके चेहरे पर कोई भी एक्सप्रेशन नहीं है कि वो खुश हैं या दुख हैं। वो ऐसे देख रही हैं कि मानो उसे जानती नहीं है। राइटर उनको हैप्पी क्रिसमस कोनी कहता है और वो कहता है कि I found this, मैंने मुझे ये तुम्हारे लिए मिला है, मुझे ये मिल गया है और ये तुम्हारा है। अब राइटर बताता है कि जब मैं उनसे बात कर रहा था तो जो उनकी आईज़ हैं वो मेरे चेहरे पर ही टिकी हुई थी। मैंने वो टिन बॉक्स खोला और उसमें से लेटर निकाल कर मिसेस मैकपर्सन को दे दिया। राइटर बताता है कि उस मोमेंट पे सडनली उनकी जो आईज़ हैं उन्होंने मेरे को पहचान लिया, मेरा चेहरा पहचान लिया और इसको पहचानने के बाद उनका जो फेस है एक बहुत ही खुशी से ग्लो करने लगा, उनके फेस पर एक खुशी की चमक आ गई। और राइटर कहता है कि मैंने उन्हें समझाया भी, मैंने उन्हें ये एक्सप्लेन भी किया कि किस तरीके से ये जो लेटर है मुझे एक डेस्क में मिला है। लेकिन जब वो ये सब समझा रहा था तो राइटर कहता है कि मुझे नहीं लगता कि जो मिसेस मैकपर्सन है वो मेरी बातों को सुन रही थी, वो बस मेरी तरफ देखे जा रही थी और उन्होंने जो लेटर है वो अपनी फिंगर टिप से उसको लेकर उसको फिंगर टिप से क्या किया, थोड़ा सा थपथपाया टेंडरली, मतलब स्ट्रोक किया और ऐसे कपकपाती हुई सी फिंगर से उसके ऊपर थपथपाया। अचानक से क्या हुआ, उन्होंने मिसेस मैकपर्सन ने राइटर के सर को पकड़ लिया, अपने हाथों हाथ उसके ऊपर रख दिए और उनकी आँखें जो थी वो पूरी तरीके से आंसुओं से भर गईं। और वो मिसेस मैकपर्सन ये कहती हैं कि तुमने मुझे कहा था कि तुम क्रिसमस तक वापस आ जाओगे और देखो तुम आ गए जिम, और तुम मेरा जो है वो सबसे बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट हो इस दुनिया में, क्योंकि तुम मेरे लिए इस क्रिसमस के त्यौहार पर वापस आ गए हो। आओ और मेरे पास बैठ जाओ। अब राइटर कहता है कि इसी के साथ मैं उनके पास बैठ गया और उन्होंने मेरे नेक पर किस किया और उन्होंने कहा, मुझे बताया कि जब तुम मेरे पास नहीं थे, जब तुम युद्ध में थे मतलब, तो मैं ये जो तुम्हारा लेटर है वो अक्सर पढ़ा करती थी, रोज़ पढ़ती थी और मैं तुम्हारी आवाज़ सुनना चाहती थी। मैं ये हमेशा चाहती थी कि जब मैं ये लेटर पढ़ती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि तुम मेरे पास हो। इस तरीके से मुझे फील होता था, इसलिए मैं तुम्हारे लेटर को रोज़ पढ़ा करती थी और आज देखो कि तुम मेरे पास ही हो। अगर जब तुम मेरे पास वापस आ ही गए हो तो क्या तुम मेरा एक फेवर करोगे, मुझ पर एक, अ, मतलब एहसान करोगे कि ये जो लेटर है तुम मेरे लिए पढ़ दो तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि मैंने बहुत टाइम से तुम्हारी आवाज़ नहीं सुनी है। क्या तुम मेरे लिए ऐसा करोगे जिम डियर? तो जो राइटर है वो ये बताना चाहता है कि जो मिसेस मैकफरसन थी उन्होंने जो राइटर है उसको ही अपना हस्बैंड जिम मैकफरसन समझ लिया था और उन्हें लग रहा था कि उनका हस्बैंड जो है वो वॉर से वापस आ गया है क्रिसमस के दिन, जैसा कि उसने उनसे वादा किया था। और इसी के साथ जो मिसेस मैकफरसन है वो राइटर को ये भी बताती हैं कि पहले तुम मेरे लिए राइट ये लेटर पढ़ दो, उसके बाद हम कुछ चाय पियेंगे, और मैंने तुम्हारे लिए एक बहुत ही अच्छा क्रिसमस केक बनाया है जिसके चारों तरफ जो है मैंने उसको मार्जीपान से डेकोरेट किया है। मार्जीपान मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन किया था कि एक बहुत ही टेस्टी केक की आइसिंग होती है जिसको, अ, केक को और टेस्टी बनाने के लिए उसे डेकोरेट किया जाता है। और मुझे ये पता है, वो कहते हैं कि मुझे ये पता है कि तुम्हें मार्जीपान जो है वो कितना ज़्यादा पसंद है, इसीलिए मैंने तुम्हारे लिए मार्जीपान से डेकोरेटिव एक केक बनाया है। और इसी कंफ्यूजन के साथ ये जो, अ, चैप्टर है वो कंप्लीट हो जाता है। मिसेस मैकफरसन के लिए सबसे बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट उनका हस्बैंड होता है, जो वो सोचती हैं कि वो राइटर है और वो वापस आ गया है, लेकिन जो राइटर है वो ये सोचकर उनके पास जाता है कि मिसेस मैकफरसन जब अपने हस्बैंड का वो लेटर पढ़े देखेंगी तो वो बहुत ही खुश हो जाएँगी और ये लेटर उनके लिए दुनिया का सबसे बेस्ट मतलब सबसे अच्छा क्रिसमस प्रेजेंट साबित होगा। I hope आपको चैप्टर बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अब आप लोग इसके क्वेश्चन आंसर्स खुद अटेम्प्ट कर सकते हैं। अगर आपको ये चैप्टर अच्छा लगा, समझ में आया, तो आप इसको लाइक कीजिएगा। और अब हम अपने नेक्स्ट चैप्टर के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए bye, take care and have a nice day.